तुम्हें शबनम सेख 28 दिन का यात्रा तैकर आज आपको तादे महौबा पहुची? अयोध्या में प्रभुराम के प्राणपतिष्ठा में सहबागिता के लिए मुंबई से पैदल चली शबनम सेख 28 दिन का सफर तैकर आज पुंदेल खंट के महौबा पहुची है 1350 किलो मीटर के सफर में महराश्च और मध्यप्रदेश के रास्ते महौबा पहुची शबनम सेख का हिंदू संगठा ने जोरदार स्वागत किया 20 साल की शबनम बचपन से ही भगवान राम में आस्था रखती चली आई है और इस कठिन यात्रा में उसके पैरों में चाले भी पढ़ चुके हैं लेकिन शबनम अपने दोस्तों के साथ भगवान श्री राम की प्रायन पतिश्था में शामिल होकर अपने भाव को उनके सामने रखना चाहती है इस दौरान राम नाम और राम भजन गाते हुए शबनम अपने सफर को आसान बना रही है आज मुझे टोटल हो चुके 29 डेज और यह मेरे लिए कोई भी कटिन यात्रा नहीं है क्योंकि हमेशा मेरे साथ राम जी रहते हैं ऐसा मुझे ऐसास होता है आबास होता है और हनुमान जी भी ऐसा रहते है बहुत सारी कटनाई आती है रास्ते में लेकिन कही ना कहीं वह अपने आप सॉल्फ हो जाता है ऐसा हमने नोटिस किया गरे जंगल में चलते रहते हैं दूर दूर तक कोई नहीं दिखता रात को लेकिन कहीं ना कहीं से हेल्फ मिल जाती है कर दो मिल जाती है